नमस्कार दोस्तों पतला करती है और फेफडों में जमा बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है और खांसी को ठीक करती है इसके अलावा अस्थमा और COPD से पीडित व्यक्तियों को भी डॉक्टर ब्रोजीट सिरप को लेने की सला दे सकते हैं ब्रोजीट सिरप वायुमारक की मानस्पेशियों को रिलैक्स करके और फेफडों के सांस लेने के रास्ते को चोड़ा करती है ब्रोजीट सिरप को लेने के बाद फेफडों के वायुमारक चोड़े हो जाते हैं जिसकी वजह से अस्थमा और COPD से पीडित व्यक्तियों को सांस लेने में आसानी हो जाती है साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में ब्रोजीट सिरप की वज़ा से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में ब्रोजीट सिरप की वज़ा से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं जैसे मुं में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, घबराहट होना, चक्कर आना, शरीर में थकान वसुस्ती होना, नींद अधिक आना या नींद कम आना, उल्ती आना और उल्ती आने का मन होना, पसीना अधिक आना, दस्त होना, भूक कम लगना, छाती में जलन होना और मुं के स वाद में बदलाव होना आधी साइड इफेक्ट्स ब्रोजीट सिरप की वज़ा से हो सकते हैं अब हम डिसकस करेंगे कि ब्रोजीट सिरप को कैसे लेना रेकिमेंड़ होता है ब्रोजीट सिरप को खाना खाने के बाद लेना रेकिमेंड़ होता है आम तौर पर दो साल से लेकर 6 साल से लेकर 12 साल तक के बच्चों को डॉक्टर 5 मिलिलीटर ब्रोजीट सिरप को दिन में 3 बार लेने की सला देते हैं और 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर 10 मिलिलीटर ब्रोजीट सिरप को दिन में 3 बार लेने की सला देते हैं ब्रोजीट सिरप की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको ब्रोजीट सिरप को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिसकस करेंगे कि ब्रोजीट सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। दो साल से कम उम्र के बच्चों को ब्रोजीट सिरप को देना रेकेमेंड़ नहीं है। वह ज्यादा ठंडे पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। लगातार ज्यादा लंबे समय तक ब्रोजीट सिरप को लेना रेकेमेंड़ नहीं होता है। अगर आपको ब्रोजीट सिरप को लेते हुए एक सप्ता से भी अधिक का समय हो चुका है। और आपकी खांसी अभी तक ठीक नहीं हुई है। तो आपको डॉक्तर से दोबारा परामर्श लेना चाहिए। ताकि आपका डॉक्तर खांसी होने के कारण का पता करने के लिए दोबारा से जांच करवा सके। वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में ब्रोजीट सिरप को लेने के बाद ज्यादा नीन नहीं आती है। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को ब्रोजीट सिरप को लेने के बाद मीन अधिक आती है या चक्कर आते हैं, तो ऐसे व्यक्तियों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्क्ता की आवशक्ता होती है, ब्रोजीट सिरप के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योकि ब्रोजीट सिरप के साथ शराब का सेवन करने की वज़ठ서 से side effects होने का जोखिम अधिक हो जाता है, और नींद आने की समस्या बहुत ज्यादा गंभीर हो सकती है बलड प्रेशर बहुत ज्यादा होने पर और कोई दिल से संबंधित बीमारी होने पर ब्रोजीट सिरप को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्टर की सलाह के बिना ब्रोजीट सिरप को नहीं लेना चाहिए अगर किसी व्यक्ति को ब्रोजीट सिरप या इसके किसी भी इंग्रीडेंट से एलरजी है तो ऐसे व्यक्तियों को ब्रोजीट सिरप का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए ज्यादा तर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ब्रोजीट सिरप को न लेने की ही सलाह देते हैं इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ब्रोजीट सिरप को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ब्रोजीट सिरप को नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ब्रोजीट सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं